नमस्कार, मैं हूं स्वप्निल वर्मा और आप सभी देख रहे हैं Sports9. अजीत अगरकर को टीम इंडिया का चीफ सिलेक्टर बने अब एक दिन बीत चुका है, लेकिन खबरों में वो लगातार बने हुए हैं। अगरकर से जुड़ी हर खासवाम खबर अब सुर्खियों में है। क्या आप जानते हैं कि अगरकर की एक लव स्टोरी भी है और वो कैसी रही है? अगर नहीं तो इस वीडियो के माध्यम से हम आपको अगरकर की लव स्टोरी के बारे में जरूर बताएंगे। अजीत अगरकर जितने खास क्रिकेटर हैं, उतनी ही खास है उनकी लव स्टोरी। क्रिकेट उनकी जिंदगी के लिए बहुत अहम है। दिलचस्प बात यह है कि अजीत अगरकर को उनकी जीवन साथी भी क्रिकेट की वजह से ही मिली। अगरकर की पत्नी फातिमा अपने भाई के साथ क्रिकेट मैच देखने आया करती थी। उनके भाई को क्रिकेट का काफी शौक था और वो अगरकर के दोस्त भी थे। अगरकर को अपने दोस्त की बहन पर प्यार आ गया। फातिमा भी मैच देखते देखते अपना दिल हार बैठी। पहले तो लगा कि इन दोनों के बीच काफी गहरी दोस्ती है, लेकिन ये दोस्ती कब प्यार में तब्दील हो गई पता ही नहीं चला। अजीत अगरकर और फातिमा के लिए असली अड़चन थी धर्म, जिसकी वजह से इनके विवाह में घर वालों ने विरोध भी किया था। घर वालों की नाराजगी और गुस्से के बीच इनका रिश्ता मजबूत ही रहा। आखिरकार प्यार की जीत हुई और दोनों ने वर्ष 2002 में शादी कर ली। ये अजीत अगरकर के क्रिकेट करियर की शुरुआती ही दिन थे। शादी के बाद भारतीय क्रिकेटर्स की चर्चित जोड़ियों में अगरकर और फातिमा की जोड़ी भी रही। बाद के दिनों में भी फातिमा का स्टेडियम आना जारी रहा। आपको बता दें, अजीत अगरकर ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ घरेलू वनडे सीरीज में डेब्यू किया था। पहली मैच में उन्होंने एडम गिलक्रिस्ट को आउट कर दिया था और साथ ही क्रिकेट के मैदान पर अपने तेवर दिखा दिए थे। इस सीरीज में अजीत अगरकर ने सबसे ज्यादा 10 विकेट्स हासिल किए थे। अजीत अगरकर यहीं नहीं रुके, उन्होंने महज 23 मैचों में ही 50 वनडे हासिल कर वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया था। अजीत अगरकर का यह रिकॉर्ड 2009 में अजंता मेंडिस ने तोड़ा था, लेकिन भारत का कोई भी खिलाड़ी अब तक अगरकर के इस शिखर को पार नहीं कर पाया है। आपको बता दें, अगरकर वनडे में सबसे तेजी से 250 विकेट्स लेने वाले भारतीय भी हैं। उन्होंने एक कारनामा महज एक पारियों में हासिल कर लिया था। अजीत अगरकर भले ही बतौर गेंदबाज टीम इंडिया में आए थे, लेकिन उनके अंदर एक विस्फोटक बल्लेबाज भी शामिल था। अगरकर को जब भी मौका मिला, उन्होंने अपने बल्ले का जलवा जरूर दिखाया। अगरकर ने साल 2000 में सबसे तेज वनडे अर्धशतक ठोककर अपनी धमक दिखाई थी। अगरकर ने तब जिम्बाब्वे के खिलाफ महज 21 गेंदों में ही अर्धशतक जमा दिया था और इसके साथ ही उन्होंने कपिल देव का रिकॉर्ड भी तोड़ दिया था। अगरकर आज भी सबसे तेज वनडे अर्धशतक लगाने वाले भारतीय खिलाड़ी हैं। आपको बता दें, अजीत अगरकर ने सिर्फ वनडे क्रिकेट ही नहीं बल्कि टेस्ट में भी अपने बल्लेबाजी का जलवा दिखाया है। इस खिलाड़ी ने साल 2002 में इंग्लैंड के खिलाफ शानदार 109 रनों की पारी खेली थी। अगरकर ने यह शतक लॉर्ड्स के ऐतिहासिक मैदान पर लगाया था। इस मैदान पर सचिन और पोंटिंग के बल्ले से भी टेस्ट शतक नहीं निकला है, लेकिन अगरकर का नाम लॉर्ड्स के ऑनर्स बोर्ड में जरूर दर्ज है। धन्यवाद।